नमस्कार किसां दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों अगर आप कमपाइन के माध्यम से मसीन के माध्यम से सरसों की या गेहुं की कटवाई करवना चाहते हैं तो यहाँ पर हम आपको दिखाएंगी कि कैसे इसकी कटाई होती है अनाज आपका कैसे पेवर आपके साधन में भर जाता है और कितना खर्चा आपको प्रतेकर के हिसाब से आता है दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा अगर पसंद आया तो लाइक जुरूर करिएगा शेर भी कर दीजिएगा पहले हम आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ पर जो सरसों की कटाई हम करवाने जा रहे हैं वो किस तरह से हो रही है जो कमपाइन मसीन है वो हमारे खेत में आ चुकी है अब हम इसे सरसों के खेत की कटाई के लिए त्यार कर रहे हैं तो इसको पहले क्या रहता है इसमें एक जो चाकू वाली शूरी वाली जो मसीन होती वो अलग होती है जो की इसमें साथ में जुड़ करके आती है लेकिन इसको कटाई से पहले आगे वाले भाग में मसीन के जोड़ा जाता है तो उसकी तयारी हो रही है इसको आगे वाले तो देखिए इस तरह से उसका जो कचड़ा होता है वो भी यहां पर निकल जाता है इसको क्या कराएं आप इसकी मल्चिंग करा सकते हैं खेत में रोटावेटर इत्यादी की सहयता से अच्छी से जुदाई करवा सकते हैं जो खाद के रूप में आप इसका लाब दोस्तों हम आपको बता दें कि अगर आप एक एकड़ सरसों या गेहूं या धान की कटवाई करवना चाहते तो खर्चा आपका कितना बैठेगा 1200 से 1500 प्रतेकड के हिसाब से आपका खर्चा बैठेगा आपके अनाज की वसाई और सफाई करने की जरूरत नहीं पड़ेगी व तो दोस्तों इस आप कमपाइन मसीन की स्वाहता से अपने धान गेहूं सरसों इत्याद को आसानी से कटवा सकते हैं कम से कम खर्चे में आपको अनाज की वसाई और सफाई करवाने की जरूरत नहीं है आपको लेवर के पास जाने की जरूरत नहीं है कोई समस्या नहीं होती इससे जुड़ी साधी जानकारी के लिए आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं वीडियो को ज़्यदा ज़्यदा लाइक करें, सेर करें और चैनल पर बने रहने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूने